दोस्तों, 18 साल में बनकर तयार हुआ इस बांध का आकार इतना बड़ी है कि इस से पैदा होने वाली बिजली से आधा दर्जन देश जग मगा सकता है। यानि कि दुनिया के 6 से 7 छोटे मोटे देशों की बिजली आपूरती केवल इस एक बांध से तयार बिजली से हो सकती है। दोस्तों, विशालकाय इस बांध को बनाने में धाई लाक करोड रुपए से भी अधिक की लागत लगी है। इस बांध का निर्मान साल 1904 में शुरू हुआ और 2012 में यह बन कर पूरी तरह तयार हुआ। दोस्तों, दुनिया का यह सबसे बड़ा बांध चीन ने बनाया है। त्री गोर्जेस डैम, 2.3 किलो मीटर लंबा, 115 मीटर चोड़ा और 185 मीटर उंचा है। यह दुनिया का सबसे बड़ा पनबिजली बांध चीन के हुबेई प्रांत में यांगजी नदी पर बना हुआ है। यह दुनिया की तीसरी सबसे लंबी नदी भी है। दोस्तों, यह बांध इतना बड़ा है कि इसके भारी बोज के कारण प्रिथवी के घूमने की स्पीड तक कम हो गई। इसके कारण दिन कुछ बड़े हो गए हैं। इस बांध में इतना पानी इकठा किया गया है कि इससे प्रिथवी का जड़ हत्वा घूर्ण प्रभावित हो गया। और प्रिथवी के घूमने की गती धीमी होने से एक दिन का समय 0.06 माइक्रो सेकेंड अब दिन थोड़ा लंबा हो गया है। दोस्तों, इस बांध को बनाने में इतने ज्यादा स्टील का इस्तेमाल हुआ है कि इस से 5-6 एफिल टॉवर बनकर तयार हो सकते हैं। खबरों के मताबिक दुनिया के सबसे बड़े बांध को बनाने में 63,000 टन स्टील का इस्तेमाल हुआ है। दोस्तों, इस डैम के कारण पर्यावरण को खासा नुकसान भी हुआ है. इस डैम ने प्रित्वी के वातावरण पर कुछ असर डाला है. साथ ही इस डैम के बनने से आसपास के क्षेत्र में भूर्थलन और भूकंप का खत्रा भी, साथ ही जीव जन्तूओं के जीवन पर भी स अंकट खड़ा हो गया है.